हेलो गाइज, आज मैं आप सबको पहले हैपी दिवाली कहना चाहूंगी जैसा कि अब आप देख चुके हैं, फैस्ट आ रहे हैं, दिपावली आ चुकी, आने ही वाली है, तो क्यों न अपनों के साथ तोहर मनाया जाए और अपनों को मिठाई की जगा, इस मुलावटी दुन हैं, वो मिठाई नहीं देनी है, क्योंकि मिठाई में क्या होता है, मिठाई भी मिलावट वाली आरी आजकल, आप देख रहे हैं, और काजू बदाम तो हर साल दिये जाते हैं, बच्चों के जो कपड़े होते हैं, वो भी हम हर जनम दिन पर देते हैं, सोने की रिंग, अब जो उपहार बसता है, बढ़िया, वो बसता है, मोधी के गिफ्ट, तो इस बार हम सबको खुस करने वाले हैं, सबको क्या गिफ्ट देने वाले हैं, क्योंना हम छोटे-छोटे गिफ्ट बनाके, अपनी मदर को, भाबी को, भीया को, सबको खुस करें, तो मेरा मानना य यह है यह है टीट्री ओयल इसके लिए हमें हम यह उनको दे सकते हैं जो हमारे घर में बुजूर्ग है या जिनके बाल जण रहे हैं हम यह टीट्री ओयल उनको गिफ्ट कर सकते हैं यह हमारे पास कलर है नेल पेंट है यह भी हम अपनी भावी को गिफ्ट कर सकते हैं यह हमारे पास है संसक्रीम है यह जो की स्कीन को बहुत अच्छा रखती है तो अगर आपका बजट है तो आप यह संस्क्रीम नेल पेंट और टीट्री ओयल इन तीनों का भी गिफ्ट बना कर आप घर पर छोटा सा गिफ्ट एकसांदार सा गिफ्ट आप बना कर दे सकते हैं और यह है श गिफ्ट कर सकते हैं दीपावली पर चाहें तो इन दोनों का एक पैकेज बना लीजिए इस तरह से दोनों को मिलाके एक पैकेज बना सकते हैं आप इस तरह से और या फिर सैंपू का और फेस वाश का एक पैकेज बना लीजिए बहुत अच्छा सा तो यह भी आप गिफ्ट चोटे दो तीन जो प्रोड़क्ट है उनका नैट में पैकिंग करके या गिफ्ट पेपर में पैकिंग करके अच्छी सी पैकिंग करके आप उनको गिफ्ट करेंगे क्योंकि मिठाईया जो हैं आज कल आप देख रहे हैं मार्कीट में बहुत मिलावट वाली चीज़े आ रहे हैं उससे तो अच्छा है कि हम यह प्रोड़क्ट दे और उनको भी अच्छा लगे हम लोगों को भी अच्छा लगे और हमारे रिष्टे और आपके रिष्टे सब कह किसी तरह से मजबूत होते रहें तो मेरी सुब बहुत बहुत सुब कामना है आपके लिए दीपावली के लिए हैपी दीवाली मोदी केयर